गूद इबनिंग तो वोल कई सारे कैंडिडेट के मेरे पास मैसेज़ आ रहा है जिसमें वो मुझे बता रहा है कि उनके पास कोई फेक कॉल कर रहा है बैंक से कभी कॉल साती हैं जैसे एक कैंडिडेट ने मेरे पास ये मैसेज किया इस तरहिके से सर EMRS के कैनिडेट्स के पास स्कैमर्स के फोन आ रहे है वो बोलता है मैं HDFC बैंक से बोल रहा हूँ EMRS ने हमसे आपकी सेलरी को लेकर टाई अप किया है और वो डिटेल्स मांगता है मेरे पास जिस नंबर से कॉल आई है वो ये है नंबर है 7206905061 आप अपने चैनल के माद्यम से काफी बच्चों की हल्प करते हो अगर ये सूचना भी दे देंगे तो काफी बच्चे अलर्ट हो जाएंगे बिलकुल मैं ये सूचना देने के लिए हलाकि मुझे ये इवनिंग में ही पता चला था बच्चों की मैं बिजी था जस्ट अभी फिरी हुआ हूँ तभी मैं कई सारे कॉल्स के मैसेजिस के रिप्लाई नहीं कर पाया और वीडियो भी नहीं बना पाया नहीं तो मैं एवनिंग में ही ये बना देता बच्चलो कोई नहीं आपने मुझे कहा है तो इस वजए से मैं तुरंथी वीडियो बना रहा हूँ और मैं लोगों को पताना चाहता हूँ ये सिचुएशन कैसे बनती है और क्या होता उसमें कोई डरने वाली बात नहीं है जैसे लोग आपको डरा रहे होंगे कोई information मत देना लोग आपका account खाली कर देंगे ऐसा कुछ नहीं एक्च्छल में है क्या मैं अभी बताता हूँ फिर मैं ने मुझे ये भी कहा सर मुझे MP में स्कूल मिला है और मेरे स्कूल के teachers ग्रुप में तीन बच्चों को ऐसे same call आई है देखिए सबसे पहले तो ऐसा है वास्ताओं में अगर देखा जाए आपके पास अगर आप banking services यूज करते हैं तो bank भी आपको alert करती रहती समय समय पर कि bank द्वारा कोई भी व्यक्त आपसे आपकी जानकारी नहीं मांगता है इसलिए आप अपनी information किसी के साथ सेर ना करें तो इसके लिए तो I think सभी अवेर होंगे बड़ चूकि है क्या अब आपकी जॉब लगी है तो इस तरीके से calls आएंगे तो आपको लगेगा कि हो सकता बट ऐसा होता नहीं है क्योंकि क्योंकि सभी लोग मिचूर हैं सभी लोग समझते हैं कि ऐसे कोई call नहीं करेगा लेकिन हो सकता कुछ लोग जल्दवाजी में ऐसा कुछ करें देखो एक्चुल में है क्या कि जिस तरीके से लिस्ट वायरल हुई है यानि जो MRS का तरीका है उसने सब के नंबर नाम रूल न इमेल आइडी सारी चीजें जिस तरीके से पब्लिस करी हैं तो यह लिस्ट जो है आपकी कई जगा पहुच जाती है और फिर उसमें होता क्या है कि जैसे HDFC बैंक है तो इनके पास भी डेटा पहुचा होगा आपकी लिस्ट जैसे MP की पहुची होगी तो इन्हों ने अपने employees को private bank है लगा दिया काम पर कि इन सभी को phone कर लो और इनसे इनको कैसे भी करके convince करो ताकि यह account अपका HDFC में खुलवा ले क्यों कि आप अगर इनका इस तरीके से बताओगे कि मेरा tie up है और मुझे कुछ information चाहिए यह दे दो उसमें कुछ खास नहीं मांगेगे आपका अगर लिस्ट में है आपके तो कुछ चीजे यह मांगेंगे आपका एकाउंट खोल देंगे मलब आपसे बात करके तो उसमें कोई हलाकी उनसे साफ मना कर दो क्योंकि ऐसा कुछ है नहीं यह मारेस पहली बात तो एक चीद ध्यान रखिए जितनी भी गवर्मेंट जॉब्स हैं वो कोई भी हो चाहें EMRS हो, NVS हो, KVS हो या आपका स्टेट बैंक हो या कुछ भी हो तो कभी भी इनका टाइप प्राइवेट बैंक के साथ नहीं होता है सबसे पहले आप ध्यान रखिए मतलब सेलरी से रिलेटेड जो सेलरी एकाउंट जैसे कि मैं KVS की बात करूं त तो KVS अपने Employees को Recommend करता है UBI Union Bank of India तो ऐसे ही होता क्या है कि हर उसका एक अलग जैसे कि ज्यादातर लोग SBI को Refer करते हैं जिसे कि स्टेट में अगर मैं बात करूं अगर आप राज की करमचारी है राज करमचारी है मतलब जो प्योर गवर्मेंट की बात करते हैं आटोनोम कि आप अपना कोई भी एकाउंट दे सकते हो उनको कोई ऐसा बांडेशन नहीं है जो एकाउंट वो खुलवाएंगे वही देना है बढ़ हां यहां पर क्या है कि जैसे जिसरीके से बात कर रहे हैं मैं HDFC बैंक से बोल ला हूं या मैं वहां से बोल ला हूं मैं इस बैंक से तो वैसे भी आपको यह अपनी डिटेल मस्ट शेयर करिए कुछ भी मत उन्हें दी दिये बाकी और कोई ऐसी डरने वाली बात नहीं है कुछ भी वो नहीं करेंगे सर्फ होता क्या है कि एक डिटेल उनके पास पहुंच गई है तो इस वज़े से वो कन्विंस करने की कोसिस क नहीं है अब जैसे कि जब मेरा हुआ था मैं जिस पोस्ट में हूँ जी आई सी में तो यहां भी एक लिस्ट आई थी जैसे ऐसा होता है कि जैसे हम मैं उत्तर पुदेश्य हूं आप लोगों को बता दूं कि यह जो अभी आपके यहां के वीएस एन वीएस में अभी कुछ इधर नई recruitment में जिस तरीके से लोगों को मतलब किसी सांसर द्वारा या किसी जन प्रतनिदी द्वारा एक appointment letter physically दिया जाता है जैसे कि कुछ लोगों को selected लोगों को बुलाया जाता जिसे कि ज्यारखन में हुआ था आपनों को ने देखा होगा उस समय आपके कुछ candidate को वहां बुलाया गया था एक प्रोग्राम हुआ था जहां पर उनको appointment letter दिये गया थे तो ये practice मालूम है कहां से शुरू हुई ये यूपी से शुरू हुई उप्तर प्रदेश में 2018 से ये practice शुरू हुई 2018 में मेरे यहां के माननी मुख्यमंत्री जी ने इस तरीके का प्रोग्राम शुरू किया था फिर उसके बाद अभी recent दो सालों से central government ने भी ये इस तरीके से प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया इसमें होता गया है कि जैसे हर district में जितने भी लोगों का चयन होता है उसम district में था तो उस district में मेरिट के हिसाब से 10 लोगों को बुलाया गया था जिनको physically मतलब वह ज्वाइनिंग लेटर एपॉइंट में लेटर दिया गया था बाकी लोग को ने अपना साइट से डाउनलोड किया था तो हुआ यह था कि हर district से यह 10-10 लोगों का जो नाम था यह नाम मोबाइल नंबर और इमेल आइडी यह पूरा वाइरल हो गया था उस समय कि भाई तू फिर हुआ क्या कि जब उस समय वाइरल हुआ था तो यह तो खेर आप से बैंक डेटेल म करते थे अच्छा आपका सेलेक्शन इसमें हुआ है मुझे इस लिस्स से पता चला है जी हुआ है तो आप मैरीड है अन मैरीड है हलाकि तब मेरी शादी नहीं हुई थी तो इस तरीके से तमाम प्रोपोजल मतलब वो क्या करते हैं उस मौके को अवेल करने की कोशिस करते है कि सब की नजर होती है सरकारी कर्मचारियों पर साधी के परपस से या एकाउंट के परपस से अभी जैसे आप जॉइन करोगे तमाम तरीके के लोग आपको प्रीमियम के लिए फोन करेंगे इंशूरेंस के लिए फोन करेंगे तो ये चीज़े रहती है और इसमें कुछ ऐस ज्यूसरा कुछ भी नहीं होता है इस तरीके से खुछ भी नहीं होगा इस्कूल में आप जब जोईन करेंगे इसकूल का प्रिंसिप्लब्र आप से सेड़ी से रिलेटेडड बात करेडि और भाप उससे दें अधर्वाइस इस तरीके की ऐज़न लेया हूं है उन्हें यह से कोई भी वास्ता नहीं है बाकी यह डिटेल्स जो आप लोगों ने देखा होगा हर स्टेट की जहां से भी लिस्ट आई है तो उसमें आपका पूरा सब दिया है इमेल आईडी दी है नाम दी है नंबर दिया है डियो भी दी है यह तमाम चीजे दी हुई है तो वही उनके पास डेटा पहुचा होगा वैसे भी आज कल यह लोग जानते हो कई बार क्या होता है आपके पास कभी अच्छे प्रलोबन को लेकर के लोग फोन करते हैं मुझे नहां से नंबर मिला था तमाम चीजे रहती हैं तो कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं परेशान होने वाली बात नहीं बस हाँ थोड़ा सा इन लोगों को ज़्यदा इंटर्टेन मत करो तुरंत है अपना फोन उन करे पहले वाँ तो फोन काट दो और उन्हें समझा दो और अगर आपके अंदर भी यह हुनर है कर सकते हो बहतर है तो बस यहीं बताना था बाकि ऐसा इनका कोई टाइब आप नहीं है अभी एक वीडियो में बनाऊंगा जिसमें कुछ एन्वीयस के और केवियस के इंप्लॉई हैं जो अभी वर्किंग है क्योंकि समय चुट्टियां चल नहीं है अला कि कुछ जगा खतम हो चुकी है स्कूल शुरू होने वाले हैं तो बताना यह है उनको CLE लेनी है तो उससे रिलेटेड कुछ बात करेंगे अभी क्योंकि यह आप लोगों के लिए भी जानना जरूरी है जो भी गवर्मेंट इंप्लॉई हैं तो उनके हम बेरोजगार होते हैं हमारे बास सिर्फ एक ही उद्देश होता है कि नौकरी कैसे मिले बाकी चीजे हम उतना ध्यान नहीं देते हैं हमारा सिर्फ एक फोकस होता है कि नौकरी मिले उसमें भी लोग कहते हैं नौकरी कहीं भी मिले हम कर लेंगे जैसे हर इंसान जो इसके प बार दीव समों भी भेज़ने में वहां नौकरी कर लूँगा ऐसी पाते लोग किया करते हैं और सही भी है नौकरी मिननी एक अपने आप में होता है कि हमें नौकरी लेनी है लेकिन जिस दिन हम जौइन कर लेते हैं फिर उसके वाद जब तीन-चार महीने हम नौकरी करते हैं तीन-चार महीने नौकरी के बाद फिर हमें वो चीजे जब पता चलती हैं गरे छुप्ती नहीं मिलेगी घर नहीं जा पाएंगे या मालो घर में कोई काम है फिर हम कैसे करें क्या रूल्स हैं क्या रेगुलेशन्स हैं क्योंकि इंसान की तमाम नीट्स होती हैं कि नौकरी वो इसलिए करता है ताकि नौकरी के माध्यम से जो उसको पैसा मिले तो उससे वो सम्मान से और अपनी आवश्यक्ताओं को वो पूरा कर सके और कुछ समाज में अपना योगदान दे सके तो इसलिए जरूरी है जानना आपको हर चीज के नियम आपकी सर्विस के नियम सेव वीडियो को कवर करने की कोशिश करता हूं मैं करता रहूंगा बस अभी मैं नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगा वो वेकेशन के बाद और पहले चुट्टी का कोई प्रावधान है या नहीं है उसके बारे में बात करूंगा और यह जरूरी है अगर आपने थोड़ी भी ग